दोस्तों नमस्कार, ias pcs pathshala में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से मैं उन बच्चों की हेल्प करने की कोशिश करूंगा जो UPSC 2022 देने जा रहे हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे पास टोटल 5 मंथ बचे हुए हैं और UPSC 2022 का एग्ज़ाम 5 जून को है। तो हमको अपने इस बचे हुए 5 महीने में इस तरह स्ट्रेटजी बनानी है कि हमारा ये फर्स्ट और लास्ट अटेम्प्ट हो। अगर से आप देखिए तो आपको इस वक्त प्री प्लस मेंस दोनों को साथ लेके चलना होगा। अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी जर्नी सिर्फ प्री तक ना रुके, आप मेंस क्लियर करके इंटरव्यू दें और उस होली pdf में अपना नाम आए, तो आपको अभी स्ट्रेटजी ऐसी बनानी होगी कि आप प्री प्लस मेंस दोनों को साथ में लेकर चलना होगा और उसके बाद आपको प्री पे फोकस करना होगा। दोस्तों, दो बार मैंने UPSC प्री काफ़ी अच्छे मार्जिन से क्लियर किया, इसीलिए मैं ये सोचता हूँ कि मैं एक राइट कैंडिडेट हूँ आपको गाइड करने का कि आप कैसे मिनिमम सोर्सेज के साथ आप प्री को क्वालिफाई कर सकते हैं, प्लस आप मेंस और इंटरव्यू के लिए तैयार भी हो सकते हैं। तो हम बचे हुए 5 महीनों को दो फेज में बांट सकते हैं। इसमें से हमारा, इसमें से फर्स्ट फेज जो है वो दिसंबर के कुछ बचे हुए दिन से फरवरी तक रहेगा और सेकेंड फेज जो है वो फरवरी से 5 जून को, यानी, यानी कि हमारे डी डे के दिन रहेगा। तो अगर हम बात करें अपने फर्स्ट फेज़ की, जो कि हमारा दिसंबर से फेब के बीच में रहेगा, इस महीने में आपको दो तीन चीज़ करनी है। पहला ये कि आपको अपना ऑप्शनल को छोड़ना नहीं है अभी, आपको अपना ऑप्शनल फेब तक प्रिपेयर करते रहना है। मेक श्योर कि आप एटलीस्ट 90% ऑप्शनल कंप्लीट कर दें, क्योंकि फ्रेंड्स मेंस और इंटरव्यू के बीच का जो टाइम होता है वो सिर्फ रिवीजन के लिए और मॉक टेस्ट देने के लिए, प्लस कुछ फ्रिंज टॉपिक हो गए जैसे कि वर्ल्ड हिस्ट्री हो गया, डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, ऐसे कुछ फ्रिंज टॉपिक है उसको पढ़ने के लिए होता है, ना कि ऑप्शनल को आप ज़ीरो से इवन 50% प्रिपेयर होने के बाद 50% और प्रिपेयर कर सकते हैं। आप मेक श्योर करिए कि आप फरवरी तक आपका ऑप्शनल आपको पढ़ते रहना है। सेकेंड चीज़ ये कि आपको अब ये मेक श्योर करना है कि आपको मेंस आंसर राइटिंग करनी है। मेंस आंसर राइटिंग करनी है। आप वीकली, आप वीकली एक मॉक लिखिए, उससे ज़्यादा मत लिखिए। फेब तक आप वीकली एक मॉक लिखिए। इससे ये होगा कि आपकी प्रैक्टिस छूटेगी नहीं, क्योंकि आप फेब के बाद 3 महीने तक सिर्फ और सिर्फ प्री पे फोकस करेंगे तो आपकी वो प्रैक्टिस छूट सकती है। तो आप मेक श्योर करिए कि एटलीस्ट फेब तक वीकली एक मॉक मेंस का ज़रूर देंगे। तीसरा ये है कि अगर आपने अपना कुछ नोट्स बनाया है, आपके कुछ एन सी ई आर टी के नोट्स हैं या फिर आपके कुछ शॉर्ट नोट्स हैं, आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। ये बचे हुए दिसंबर के जो बचे हुए दिन हैं उसमें रिवाइज कर सकते हैं। And the fourth one is कि आपको जी एस फोर पढ़ना है, क्योंकि UPSC मेंस को टैकल करने का जो आपके पास टूल है वो है जी एस फोर, एस ए और ऑप्शनल। अगर आप इन तीनों पे कमांड कर लिए तो ये मेक श्योर हो जाएगा कि आपका नाम एटलीस्ट आप मेंस तो क्वालिफाई करेंगे ही करेंगे, अगर आप इन तीनों चीज़ों में मास्टरी कर लिए। फ्रेंड्स, ऐसे कैसे करना ये तो मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बता ही दिया है, आप उस वीडियो का लिंक इस डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां जाके देख सकते हैं कि आप एसए में 160 प्लस कैसे स्कोर कर सकते हैं। तो हमारा ये डिसाइड हो गया कि हमको दिसंबर से फेब तक क्या करना है। इसके बाद हमारा सेकेंड फेज स्टार्ट होता है मार्च से जून तक, जून फिफ्थ तक। इसमें आपको एटलीस्ट 100 डेज मिल जाएंगे। इस 100 दिन में सिर्फ और सिर्फ आपको प्री पे फोकस करना है। प्री पे फोकस करने के लिए आपको 3 चीज़ों का ध्यान रखना है। पहला मॉक, दूसरा पी वाई क्यूज़ और तीसरा रिवीजन। ये तीन चीज़ ही है जो आपकी प्री में नैया पार लगाएगी। और इन तीनों में सबसे इंपॉर्टेंट ये दो चीज़ है, पी वाई क्यूज़ और रिवीजन। अगर से आप इस बार का भी पेपर देखेंगे UPSC का, तो आप ये देखेंगे कि दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं इवन इकोनॉमिक्स में जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिपीट हुए हैं। आपको किसी भी हालत में एटलीस्ट टेन ईयर्स का पी वाई क्यू तो देखना ही देखना है और साथ में पी वाई क्यू को एनालाइज करना है, सिर्फ देखना नहीं है, एनालाइज करना है। क्योंकि UPSC बहुत बार ऐसा होता है कि कोई क्वेश्चन है, उसमें ऑप्शन है, अगले नेक्स्ट ईयर में उन्हीं ऑप्शन में से कोई क्वेश्चन बना देता है। फॉर एग्जाम्पल गंगा डॉल्फिन में कई बार क्वेश्चन आ चुका है। एक बार पूछा था कि ये एंडेंजर्ड है कि नहीं है, उसके बाद ये पूछा था कि इरावदी डॉल्फिन और गंगा डॉल्फिन कहाँ पाई जाती है। तो ऐसे ऑप्शंस में ही कई क्वेश्चन बना देता है। अगर आप UPSC के प्रीलिम्स का नेचर समझने की कोशिश करेंगे तो वो कुछ डिफाइंड सिलेबस के अंदर से ही क्वेश्चन पूछते हैं। बहुत से क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसको आप ट्रेस बैक कर सकते हैं कि ये क्वेश्चन क्यों आया या फिर ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आ चुका है कि नहीं आ चुका है। तो अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर को अच्छे से एनालाइज करेंगे तो आप देखेंगे आपको एटलीस्ट टेन टू फिफ्टीन मार्क्स का ज़रूर से ज़रूर फ़ायदा होगा। इन दोनों के साथ हमको मॉक लगाना है। दोस्तों, बहुत लोग कहते हैं कि आप तीस मॉक लगाइए, पैंतीस मॉक लगाइए, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि आप पंद्रह से ज़्यादा मॉक मत लगाइएगा। देखिए, बात ये होती है कि कोचिंग कितना भी अच्छा मॉक बना ले, वो कभी भी UPSC के लेवल का मॉक तो नहीं बना सकता है। उनमें हमेशा एक होड़ लगी रहती है कि मॉक का क्वेश्चन सबसे अलग रहेगा, बट वो कितना भी कोशिश कर ले UPSC के लेवल तक नहीं पहुँच पाते। तो आपको मेक श्योर करना है कि एटलीस्ट फाइव फुल मॉक लगाएं और बाकी टेन जो है वो सेक्शनल लगा सकते हैं। इन सबके साथ जो एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है वो है प्री का पेपर टू सी सेट। आपने अगर से पिछली बार का रिजल्ट देखा होगा तो बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने जी एस वन में वन थर्टी एट स्कोर किया, बट वो सी सेट का कट ऑफ क्वालिफाई ही नहीं कर पाए। किसी को चालीस मिल रहा है, किसी को पचास मिल रहा है। तो आप ये देख सकते हैं कि सी सेट पहले की तरह रहा नहीं है कि आप एक दिन पहले पढ़ लीजिए या फिर दो दिन पहले पढ़ लीजिए और आप वहाँ जाके सी सेट अच्छा कर लेंगे। इवन मेरे बहुत से फ्रेंड जो आई आई टीज़ के हैं वो भी वहाँ जाके काफ़ी स्ट्रगल की है। तो इसका सॉल्यूशन सिर्फ एक है कि आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। देखिए, इसमें तीन पार्ट होते हैं, एक होता है लैंग्वेज पार्ट, एक होता है मैथ्स का पार्ट और एक होता है रीजनिंग पार्ट। अगर आप मैथ्स में वीक हैं तो आप लैंग्वेज और रीजनिंग के फोकस करिए, अगर आप लैंग्वेज में वीक हैं तो आप मैथ और रीजनिंग को फोकस करिए, और अगर आप तीनों में वीक हैं तो आपको थोड़ा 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 तीनों को साथ लेके चलना होगा। मैं एक बार फिर कह रहा हूँ कि please do not ignore C SAT. अगर आप सी सेट को इग्नोर करेंगे तो UPSC आपको इग्नोर कर देगा। तो प्लीज़ सी सेट को किसी भी हालत में इग्नोर मत करिएगा। जो बच्चे बार बार सी सेट में फेल हो रहे हैं और उनको कॉन्फिडेंस कम आ रहा है, उनको कॉन्फिडेंस बहुत लो हो चुका है, तो वो आज से ही एक दो घंटा इवन आधा घंटा सी सेट को दे सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। दोस्तों, मैं सी सेट में आपसे एक टिप्स शेयर करना चाहता हूँ क्योंकि मेरा सी सेट में काफ़ी अच्छे स्कोर आए हैं। आप सी सेट का पेपर अगर से आप क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट कर रहे हैं तो आप मेक श्योर करिएगा कि आप एक बार पूरे के पूरे क्वेश्चन नंबर एटी तक आप गो थ्रू कर लें। कई बार ऐसा होता है कि लास्ट में इजी क्वेश्चन दिए होते हैं, पर हम स्टार्टिंग के ही हार्ड क्वेश्चन में फंसे रह जाते हैं तो हमारे इजी क्वेश्चन छूट जाते हैं। तो आप मेक श्योर करिएगा कि आप कोई भी क्वेश्चन अपने ईगो पे मत ले लीजिएगा। अगर से आपको क्वेश्चन एक मिनट, डेढ़ मिनट, दो मिनट में नहीं हो रहे तो आप उस क्वेश्चन को छोड़ के आगे बढ़िएगा। लास्टली मैं तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें बात करना चाहता हूँ जिस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। पहला बुक्स, दूसरा PYQs and third one is silly mistakes. PYQs की तो मैंने बात कर ही ली है, मैंने आपको बता ही दिया है कि पी वाई क्यूज़ जो है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। रही बात सिली मिस्टेक की, एग्जाम में बहुत से क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको आते हैं पर वो टेंस सिचुएशन में, वहाँ प्रेशर में आप क्रम्बल कर जाते हैं और उसका आंसर गलत मार्क करके आ जाते हैं और एग्जाम के बाहर निकलते ही आप ये देखते हैं कि अरे यार इसका मुझे आता था। तो इस चीज़ से आपको बचना है, आपको मेक श्योर करना है कि आप कम से कम सिली मिस्टेक करें, चाहे वो कम से कम करने हैं। देखिए मिस्टेक तो होंगे ही, पर आपको ये करना है कि कम से कम मिस्टेक हो। And the and the third one is books. इस वक्त आपको कम से कम बुक यूज़ करनी है, आप बंद कर दीजिए। आप पॉलिटी में लक्ष्मीकांत पढ़िए, अभी आप सब कुछ मत पढ़िए, आप लक्ष्मीकांत में भी थोड़ा सीरियल वाइज पढ़िए। आप गवर्नर पढ़ लिए तो फिर प्रेसिडेंट पढ़िए, आप पार्लियामेंट पढ़ लिए तो लेजिस्लेचर पढ़िए, आप पीएम पढ़ लिए तो सीएम पढ़िए। सीरीज में पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें याद रहेंगी, क्योंकि क्वेश्चन क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं कि कुछ प्रेसिडेंट के पावर में वो गवर्नर का डाल देंगे और गवर्नर के पावर में प्रेसिडेंट का डाल देंगे, आप इसी में कंफ्यूज हो जाएंगे। दूसरी बात, मैंने अपने चैनल पे नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी की एक टेबुलर फॉर्म में pdf अपलोड किया है, आप उसको मेरी टेलीग्राम चैनल पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वो टेबल को आप लास्ट मिनट के लिए रिवाइज करने के लिए सबसे बेस्ट है, क्योंकि लक्ष्मीकांत पढ़ने में काफ़ी मुश्किल हो जाता है, कंपेरेटिव एनालिसिस हो नहीं पाती है कि भाई सीबीआई का चेयरमैन कौन है तो सीवीसी का चेयरमैन कौन है। तो आपको मैंने टेबुलर फॉर्म में वो प्रोवाइड कर दिया, आप उसको डाउनलोड करिए और उसका यूज़ करिए। इकोनॉमिक्स में जनरली ARANT AFFAIR ही पूछा जाता है, आप अपने बेसिक्स को मृणाल से ब्रशअप कर सकते हैं। बाकी इकोनॉमिक्स में तो आपसे ARANT AFFAIR ही पूछा जाएगा। रही Environment की बात, Environment में आप शंकर Ias पढ़ सकते हैं। शंकर Ias में भी पूरी बुक नहीं पढ़नी है, शंकर Ias में भी सिर्फ आपको वही पढ़ना है जो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो। साइंस एंड टेक आप ARANT AFFAIR से करिए। हिस्ट्री में आप स्पेक्ट्रम पढ़िए, स्पेक्ट्रम में आप पीछे के पेजेस जो हैं उसको अच्छे से याद करिए, उसमें से क्वेश्चन एक दो बार बनी जाते हैं। अगर आपने एंशिएंट और मेडिवल एकदम नहीं पढ़ी है तो आप ये करिए कि आप ल्यूसेंट से एंशिएंट और मेडिवल पढ़ लीजिए, आप ल्यूसेंट से एंशिएंट और मेडिवल पढ़ लीजिए, काफ़ी टू द पॉइंट है, काफ़ी पिन पॉइंट है, आप 20 से 25 पेजेस में एंशिएंट और मेडिवल कंप्लीट कर लेंगे। और इन सब के बाद प्रीलिम्स का one of the most important section है ARANT AFFAIR. लोग करंट के पीछे भागते रहते हैं और अपना स्टैटिक इग्नोर कर देते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है, तो आपको मेक श्योर करना है कि आपको स्टैटिक पे ज़्यादा ध्यान दें और ARANT AFFAIR पे प्रपोर्शनेट ध्यान दें, पर ऐसा नहीं करना है कि आप ARANT AFFAIR के लिए ही पागल होते रहें और स्टैटिक को इग्नोर कर दें। प्रीलिम्स की कट ऑफ जाती कितनी है? अगर आप क्वेश्चंस देखें तो प्रीलिम्स की कट ऑफ अगर आप 50% पेपर सॉल्व कर लेते हैं तो आप प्रीलिम्स की कट ऑफ आराम से क्लियर कर लेते हैं।
क्वेश्चंस में लोग जो हैं वो स्टैटिक क्वेश्चन ज़्यादा गलत करते हैं, तो आप ये मेक श्योर करिए कि आपको स्टैटिक को इग्नोर नहीं करना है। रही बात करंट अफेयर के सोर्स की, तो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोलना चाहूँगा कि आप pt 365 पर रिलाई करिए। आप सिर्फ और सिर्फ pt 365 ही पढ़िए। लास्ट मोमेंट में वो आएगी मार्च के बाद, आप उसको आराम से लेके pt 365 पढ़ के आप आराम से अपना करंट प्रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपका pt 365 से करंट अफेयर नहीं, नहीं बनेगा तो ये जान जाइए कि आपका किसी से नहीं बनेगा। तो फ्रेंड्स, अगर मैं अपनी पूरी बात को समराइज़ करूँ तो आप इन पाँच महीनों को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक दिसंबर से फरवरी हो गया और एक मार्च से जून हो गया। दिसंबर टू फरवरी आप अपने ऑप्शनल में मेंस आंसर राइटिंग जो आप वीकली करेंगे, प्लस जी एस फोर और अपना कुछ रिवीजन नोट्स पढ़ सकते हैं। बचा हुआ मार्च से जून में आप सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स को देंगे। प्रीलिम्स में भी आप तीन चीज़ फोकस करेंगे, P Y Q, revision and mocks. आप पी वाई क्यूज़ को 10 से 15 ईयर्स का पी वाई क्यू आप मेक श्योर करेंगे कि आप देखें ही देखें, उसको थोड़ा एनालाइज करेंगे, उसके ऑप्शंस को एनालाइज करेंगे, आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करेंगे और, और आप मैक्स टू मैक्स 15 मॉक लगाएंगे। दोस्तों, मैंने कोशिश की है कि आपको मैं काफ़ी रियलिस्टिक टाइम टेबल बता सकूं, काफ़ी रियलिस्टिक स्ट्रेटजी बता सकूं। आप स्टार्टिंग में अभी 7 से 8 घंटा पढ़ेंगे, जो कि ग्रेजुअली 12 से 13 घंटा हो ही जाएगी जब पेपर करीब आएगा। तो देखिए दोस्तों, प्रीलिम मैंने काफ़ी अच्छे मार्जिन से दो बार क्लियर किया है, तो मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल सकता हूँ कि बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप फ्री माइंड होकर तैयारी करिए, आपका प्रीलिम श्योर शॉट क्लियर होगा। जो मैंने स्ट्रेटजी बताई है आप उसको फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको उसमें कुछ चेंज करना है तो आप उसको अपने हिसाब से इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। Thank you and God bless you all.